Good morning students, मैं rajender singh आपका स्वागत करता हूं अपनी क्लास में। आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो रियल एनालिसिस का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, that is your NEIGHBOURHOOD OF A POINT। ठीक है स्टूडेंट, लगभग हर चैप्टर के हर कंसेप्ट में आपको NEIGHBOURHOOD OF POINT word ज़रूर दिखाई देगा। ठीक है, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से समझना बहुत ज़रूरी है। इसको आगे, इस टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब भी हम किसी सेट की बात करते हैं, that is always the subset of real numbers. ठीक है स्टूडेंट, जब भी मैं किसी सेट की बात करूँ तो that is the subset of real numbers, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, रियल एनालिसिस पढ़ रहे हैं। ठीक है स्टूडेंट, यानी हम रियल नंबर्स के बिहेवियर को चेक करते हैं रियल एनालिसिस में। ठीक है, चलिए, तो आज हम पढ़ रहे हैं NEIGHBOURHOOD OF A POINT। तो NEIGHBOURHOOD OF A POINT होता क्या है स्टूडेंट? अगर मैं इसको एक सिंपल सी लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूं कि, अ, जब भी हम नेबरहुड की बात करें तो नेबरहुड एक्चुअल में करता क्या है, सेट और पॉइंट के बीच में एक रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है ये। ठीक है, तो जैसे अगर मैं बोलूँ NEIGHBOURHOOD OF POINT, तो इसका ये मतलब हो गया स्टूडेंट कि किसी भी सेट को, किसी भी सेट को हम एक पॉइंट P का नेबरहुड तब कहेंगे जब वो सेट, उस सेट के अंदर एक ओपन इंटरवल हमें मिलेगा और उस ओपन इंटरवल में वो पॉइंट P कंटेन करता होगा। Are you getting my point? I mean to say that a set A is called NEIGHBOURHOOD of a point P if that set contains an open interval, contains an open interval and that open interval must contain that point P. Then only we say that that set is a NEIGHBOURHOOD of a point P, right? तो उसको लिख सकते हैं आप लोग, a set, a set A, या सेट का नाम कुछ और देते हैं जैसे X, a set X is said to be NEIGHBOURHOOD of a point P if that set X contains an open interval uh, let it be I, and that open intervals contains that point P. ठीक है स्टूडेंट, तो NEIGHBOURHOOD होता क्या है? NEIGHBOURHOOD होता है एक सेट होता है। क्या खास बात है इसकी? इसकी खास बात ये है स्टूडेंट कि अगर मैं NEIGHBOURHOOD किसी पॉइंट P का NEIGHBOURHOOD बोलता हूँ कि ये सेट जो है किसी पॉइंट P का NEIGHBOURHOOD है, तो वो सेट एक ओपन इंटरवल जरूर कंटेन करेगा। ठीक है, यानी वो ओपन इंटरवल कंप्लीटली उस सेट के अंदर लाई करेगा और उस ओपन इंटरवल के अंदर हमें वो पॉइंट P मिल जाएगा, राइट। तो इसको हम लिख सकते हैं स्टूडेंट, मैथमेटिकली अगर हम इसको लिखना चाहें तो हम कह सकते हैं कि मान लीजिए उस ओपन इंटरवल का नाम क्या है, आई है, जो किसमें कंटेन होता हो, सेट एक्स में, राइट। और ये ओपन इंटरवल, ये ओपन इंटरवल किसको, किसको कंटेन करता है, पॉइंट P को, यानी we can say P point belongs to that open, uh, open interval I. Then only we say, then only we say set X is a NEIGHBOURHOOD OF A POINT P. ठीक है स्टूडेंट, अगर मैं इसको डायग्राम से रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो मान लीजिए कि हमें चेक करना है ये जो सेट एक्स है, मान लीजिए सेट एक्स पॉइंट P का NEIGHBOURHOOD है, ठीक है ना। तो ये एक्स जो है पॉइंट P का, ये P क्या है, एक नंबर लाइन में ड्रॉ कर दिया यहाँ पे आपके सामने, ठीक है। ये एक्स क्या है, सबसेट ऑफ अ रियल नंबर्स है। ये सेट एक्स इस P का NEIGHBOURHOOD तब होगा जब ये सेट एक्स, मान लीजिए सेट एक्स यहाँ से यहाँ तक है और ये सेट एक ओपन इंटरवल कंटेन करता होगा, इस ओपन इंटरवल का नाम मैंने लिख दिया आई, और ये ओपन इंटरवल इस P को जरूर कंटेन करता होगा। Then only we say that X is a NEIGHBOURHOOD point P. Is a clear student? अगर हमें ऐसा कोई ओपन इंटरवल ना मिला जो इस P को कंटेन करता हो, इसका ओपन इंटरवल सेट एक्स का, जो सेट एक्स के अंदर लाई करता हो कंप्लीटली, ठीक है ना स्टूडेंट। देखिए एग्जाम्पल के दो एग्जाम्पल से मैं आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ।
जैसे मैंने एक सेट x ले लिया वन टू थ्री, और कोई पूछेगा is the set X a NEIGHBOURHOOD OF POINT 2, मैं चेक करना है क्या सेट x NEIGHBOURHOOD है पॉइंट टू का, तो मैं देखना पड़ेगा कि क्या हमारे पास एक ओपन इंटरवल है जो पॉइंट टू को कंटेन करता हो। तो ओपन इंटरवल का मतलब क्या हो गया, जैसे टू को कंटेन करने वाला ओपन इंटरवल कैसा होगा, दिस इज लाइक दैट। ये ओपन इंटरवल हमारे पास है, राइट, जो पॉइंट टू को कंटेन करता हो। क्या ये ओपन इंटरवल हमें मिलेगा इस सेट वन थ्री के अंदर? That means this open interval I must be contain in set X. X means one three. We have to check, हमें चेक करना होगा ये ओपन इंटरवल क्या इस वन थ्री के अंदर है या नहीं है। ठीक है स्टूडेंट, अगर हमें ऐसा ओपन कम से कम एक ओपन इंटरवल भी ऐसा मिल गया जो इस सेट एक्स के अंदर लाई करता हो, तो हम कहेंगे this set X is a NEIGHBOURHOOD of point two. Is that clear student? अगर हमें ये ओपन इंटरवल नहीं मिला, <coughs> ये ओपन इंटरवल नहीं मिला तो हम कहेंगे X is not the NEIGHBOURHOOD of point two. Is that clear? तो देखिए स्टूडेंट, अगर मैं एप्सिलॉन के लिए कोई भी नंबर रखूं तो मैं ऐसा ओपन इंटरवल जरूर मिलेगा जो इस वन थ्री के अंदर लाई करता होगा। जैसे अगर मैं इसकी जगह रखूं point one, that epsilon equal to point one, what I get? I get two minus point one, two plus point one, right? Now what is that interval? That is equal to 1.9 and 2.1. आप आसानी से देख सकते हैं कि जो ओपन इंटरवल है कंप्लीटली इस सेट एक्स के अंदर आता है। अगर इसको हम डायग्राम से देखना चाहें तो देख सकते हैं, this is zero, this is one, this is two, this is three. ये आपको सेट दिया हुआ है वन थ्री बाउंडेड, uh, इंटरवल की फॉर्म में, क्लोज इंटरवल की फॉर्म में, और ये टू है पॉइंट टू। इसको चेक करना है कि ये सेट वन थ्री टू का नेबरहुड है कि नहीं है, तो मैंने एक ऊपर इंटरवल क्रिएट कर दिया यहाँ पे। तो आप देख सकते हो इस वन थ्री के अंदर एक ओपन इंटरवल जरूर है जो पॉइंट टू को कंटेन करता है। That means one three, that means set X is equal to one three is the NEIGHBOURHOOD of point two. ठीक है स्टूडेंट, तो ये था नेबरहुड के बारे में, ठीक है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है जो आपको पता होना चाहिए जब भी हम नेबरहुड की बात करें तो नेबरहुड का मतलब क्या है, ठीक है स्टूडेंट। तो आज की क्लास में हम सब बेसिक बेसिक चीज़ें जो ज़रूरी है जानने के लिए, जो आपके नेट के एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए ज़रूरी है, वो सब बातें पढ़ेंगे, ठीक है, छोटी छोटी बातें पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट उसके बाद, उसके बाद हम कह सकते हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, that is, अगर मैं, अ, कहूँ कि एक ओपन इंटरवल आपको गिवन है, let there is open interval A B, तो कोई भी ओपन इंटरवल हो, कोई भी ओपन इंटरवल हो, it is the NEIGHBOURHOOD of each of its point. That means we can say any open interval is the NEIGHBOURHOOD of each of its points. ठीक है स्टूडेंट, देखिए कैसे मैं कोई भी ओपन इंटरवल ले लूँ, जैसे मैंने ले लिया 1 2 3, ये ओपन इंटरवल है। तो जो ये ओपन इंटरवल है इसमें आप you can, you can check that this is open interval, right? You can check that 1 does not belongs to 1 3, right? 3 does not belongs to 1 3. इसका ये मतलब है कि 1 इस 1 3 से भी, अ, 1 3 पे, अ, से बिलोंग नहीं करता है, ना ही 3, यानी and this, this 3 also doesn't belong to 1 3, open interval, right? अब 1 3 से कौन बिलोंग करता है? इस ओपन इंटरवल आई, इसको मैंने आई नाम दे दिया, इस ओपन इंटरवल आई 1 3 से कौन बिलोंग करता है? देखिए 1 प्लस एप्सिलॉन बिलोंग करता है 1 3 से। What is epsilon here? Epsilon is any positive real number greater than 0, right? इसको हम जितना भी छोटा करना चाहे कर सकते हैं, जितना भी छोटा करना चाहें कर सकते हैं, राइट? तो इस एप्सिलॉन की जगह कोई भी हम पॉजिटिव रियल नंबर ले लें जो 0 के नज़दीक हो लेकिन पॉजिटिव हो, तो that always belongs to that, uh, open interval 1 3. Let it be, it is not closed but open interval. ठीक है स्टूडेंट, इसी तरह 3 minus epsilon also belongs to 1 3, right. तो आप देख सकते हो कि इस 1 3 के अंदर, इस 1 3 के अंदर हमारे पास एक ओपन इंटरवल क्रिएट हो जाएगा, एक ओपन इंटरवल क्रिएट, क्रिएट हो जाएगा जो इस 1 प्लस एप्सिलॉन को कंटेन करेगा। जैसे मैं लिख सकता हूँ 1 plus epsilon minus epsilon 1 comma 1 plus epsilon plus epsilon, right, and, uh, in that case 1 plus epsilon also belongs to this. ठीक है, तो आप देख सकते हो ये जो 1 3 है that is the NEIGHBOURHOOD of 1 plus epsilon. अच्छा, ये एप्सिलॉन क्या है? Here, here epsilon minus epsilon 1 we can take greater than 0. That means epsilon is greater than epsilon 1. Is that clear, student? कोई दिक्कत इसमें? यहाँ पे एप्सिलॉन 1 भी ग्रेटर देन 0 नंबर है, where this is greater than 0. कोई दिक्कत है स्टूडेंट इसमें? So that means this open interval I is a neighborhood of each of its point, but, but this 1 3 is not the, is not the neighborhood of any point lying outside it. ठीक है स्टूडेंट, देखिए अगला पॉइंट है every closed interval, every closed interval is the neighborhood of every closed interval. अगर इस क्लोज इंटरवल का नाम मैं दे दूं Let it be AB. Every closed interval is the NEIGHBOURHOOD of each of its point, each of its point except end points. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जो क्लोज इंटरवल होता है वो अपने हर पॉइंट्स का, हर मेंबर का नेबरहुड होता है एक्सेप्ट जो उसके एंड पॉइंट्स होते हैं। ठीक है ना स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एंड पॉइंट क्या है, A belongs to close interval A B, बिल्कुल ठीक है। B belongs to A B, बिल्कुल सही है, but A B is not the NEIGHBOURHOOD of NEIGHBOURHOOD of end points A and B. अगर इसको ग्राफिकली मैं आपको समझाऊं तो देखिए, ये मैंने एक नंबर लाइन ड्रॉ कर दिया। मान लीजिए ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ये क्लोज इंटरवल हो गया। तो मुझे देख चेक करना है कि ये जो ये जो क्लोज इंटरवल है पॉइंट ए का नेबरहुड है कि नहीं है। तो this is your point A, this is your point A, right. तो इस पॉइंट ए का अगर मैं ऐसा ओपन इंटरवल बनाऊं जो इस पॉइंट ए को कंटेन करता है तो मुझे ऐसा बनाना पड़ेगा, right. So this is the open interval, but you can check that ये जो ओपन इंटरवल मैंने बनाया, ये open interval doesn't contain in the close interval A B. Exactly student, आप देख सकते हो इसका अगर मैं इस ओपन इंटरवल का नाम मैं दूँ आई, तो I does not contain in A B. ठीक है, तो हमारे पास, हमारे पास ऐसा कोई ओपन इंटरवल नहीं है जो इस पॉइंट ए को जो पॉइंट ए को तो कंटेन करता है, लेकिन that open interval doesn't lie completely on the close set या क्लोज इंटरवल ए बी। अगर मैं इसको छोटा करना चाहूँ तब भी ये इसके, ये जो पॉइंट है इसके अंदर नहीं आएगा। एग्जैक्टली स्टूडेंट, तो इस बात से ये प्रूफ होता है स्टूडेंट कि जो भी क्लोज इंटरवल होता है it is NEIGHBOURHOOD of each of its point, but, but it never be a NEIGHBOURHOOD of its end point. ठीक है, इसका प्रॉपर प्रूफ नहीं कर रहे हैं स्टूडेंट। ठीक है, इसे कंसेप्ट को समझाने के लिए आपको ग्राफिकली इसको समझाया जा रहा है। ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि एग्जाम में आपका प्रूफ नहीं आएगा। ठीक है, अच्छा स्टूडेंट्स, उसके बाद, उसके बाद हम, अ, क्या कोई भी फाइनाइट सेट, क्या कोई भी फाइनाइट सेट, नेक्स्ट पॉइंट है, अ, is, is finite set a NEIGHBOURHOOD of each of its point. For example, अगर मैं एक सेट दे दूँ आपको, set let it be set A, और इसकी मैं पॉइंट दे दूँ वन टू थ्री, क्या ये जो सेट मैंने ए दिया ये नेबरहुड है वन का? Is it the NEIGHBOURHOOD two? Is a set A is a NEIGHBOURHOOD of three? तो इसका आंसर होगा नो। इसका आंसर क्या होगा? नो। क्या रीजन है इसका स्टूडेंट? देखिए, अगर मुझे चेक करना है ये सेट ए वन का नेबरहुड है कि नहीं है, तो मुझे देखना पड़ेगा कि एक ओपन इंटरवल लेना पड़ेगा मुझे। पहले मैंने ओपन इंटरवल ये ले लिया, क्या ये पॉइंट वन को कंटेन करता है? बिल्कुल कंटेन करता है। Is this is completely lie in the set A? तो आप देख सकते हो ये जो ओपन इंटरवल है इस सेट ए के अंदर लाई नहीं करेगा। देखिए ग्राफ से इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो ये आपका zero one two and that is your three. इस सेट के अंदर कौन से पॉइंट आते हैं? <coughs> एक सेट, इस सेट के अंदर एक पॉइंट आता है one two and three. There are only three elements of this set A, right. मुझे चेक करना है कि इस सेट ए पॉइंट वन का नेबरहुड है कि नहीं है, तो मुझे देखना पड़ेगा, एक ऐसा ओपन इंटरवल लेना पड़ेगा जो इस पॉइंट वन को कंटेन करता हो। तो देखिए ये पॉइंट ए को कंटेन किया इसने, this is the open interval, but you can see that this open interval does not completely lie on this set A. ठीक है स्टूडेंट, ये इस, इस सेट के अंदर लाई नहीं करता है। ये देखिए ये पॉइंट इस ओपन इंटरवल के अंदर, इस ओपन इंटरवल के अंदर कोई भी पॉइंट इस सेट ए के अंदर लाई नहीं करता है। That is why the set A is not the NEIGHBOURHOOD of one, it is not, not the NEIGHBOURHOOD of two, it is not the NEIGHBOURHOOD of three. That means, that means, uh, any finite set is not the NEIGHBOURHOOD of each of its point, right? कोई दिक्कत इसमें? अच्छा, उसके बाद स्टूडेंट कुछ और कंसेप्ट लेके चलते हैं।
जैसे इसी तरह से एक है the set of rational numbers, the set of rational numbers is not the neighborhood of each of its point. The set of rational number is not the neighborhood of each of its points, each of its members you can say, right? अच्छा, अभी हमने क्या पढ़ा था ऊपर? फाइनाइट सेट पढ़ा था। ये सेट ऑफ रैशनल नंबर क्या होता है? तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जो सेट ऑफ रैशनल नंबर होता है, it is denoted by Q, it is a, it is an infinite countable set. ये तो पता ही है आपको कि ये इनफाइनाइट सेट है, ये काउंटेबल क्यों है, ये मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा काउंटेबल सेट क्या होते हैं, राइट। तो ये एक इनफाइनाइट सेट है, ठीक है, ये क्या है? इनफाइनाइट सेट है। अब इस केस में, ऊपर वाले केस में क्या था? फाइनाइट सेट था। Finite set is not the neighbour of each of its point. इस केस में rational number is also is not the neighbourhood of each, each of its point, ठीक है स्टूडेंट। इसमें भी क्या होगा कि जो रैशनल नंबर होगा वो अपने किसी भी मेंबर का नेबरहुड नहीं होगा। That is true statement, that is the true statement, ठीक है स्टूडेंट। ऐसा क्यों होगा, देखिए इसको देख समझने की कोशिश करते हैं। देखिए स्टूडेंट, मान लीजिए, मान लीजिए कि एक पॉइंट P है जो बिलोंग करता है सेट Q से, राइट। अगर मैं एक ओपन इंटरवल बनाना चाहूँ जो इस पॉइंट P को कंटेन करता है, तो मैं आई कैन क्रिएट इट, मैं बना सकता हूँ इसको। तो P minus epsilon and P plus epsilon, that is the open interval, right, that contains the point P. मुझे देखना होगा कि ये जो ओपन इंटरवल है जो पॉइंट P को कंटेन करता है, क्या ये ओपन इंटरवल कंप्लीटली लाई करता है with in the set Q, ये हमें चेक करना होगा। क्यों, क्या है? सेट ऑफ रियल नंबर्स है। लेकिन हमें ये पता है कि कोई ये दो, ये these are two distinct real numbers, right, p minus epsilon and p plus epsilon, these two are two distinct real numbers, ठीक है स्टूडेंट, ये दो डिस्टिंक्ट रियल नंबर्स हैं और कोई भी जो दो डिस्टिंक्ट रियल नंबर्स होते हैं उनके बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर्स होते हैं। और अगर मैं इनफाइनाइट रियल नंबर्स की बात करूं, इनफाइनाइट रियल नंबर्स की बात करूं तो, तो real number, infinite real numbers में रैशनल नंबर भी हो सकते हैं, होते हैं बल्कि रैशनल नंबर भी होते हैं और इरेशनल नंबर भी लाई करता है, राइट। तो थ्रू आउट दिस इंटरवल, इस इंटरवल के में सारे के सारे जो जितने भी जितने भी रियल नंबर्स हैं P epsilon, P minus epsilon और पी प्लस एप्सिलॉन के बीच में जितने भी रियल नंबर्स हैं वो रैशनल भी होंगे और इरेशनल भी होंगे। तो इसका ये मतलब है, जबकि, जबकि यहाँ पे हमने क्या लिखा हुआ है, सुपर सेट क्या बनाया हमने, इसका क्यू बनाया हुआ है, रैशनल नंबर बनाया हुआ है। तो वो जो इरेशनल नंबर्स है इस इंटरवल के अंदर तो है, लेकिन वो इस क्यू के अंदर नहीं आ सकते हैं। Is that clear? So that means this open interval does not completely lie in the set of rational numbers. Is that clear student? तो इसका ये मतलब है जो सेट ऑफ रियल नंबर्स है वो अपने किसी भी मेंबर्स का नेबरहुड नहीं होता है। ठीक है स्टूडेंट। तो उसके बाद स्टूडेंट इसी तरह हम कह सकते हैं, अगला एग्जांपल ले सकते हैं हम कि the set of integer is not the NEIGHBOURHOOD of any of its points. The set of integers क्या है, ये भी एक इनफाइनाइट सेट है, इनफाइनाइट काउंटेबल सेट है। ये भी अपने किसी भी, किसी भी मेंबर्स का नेबरहुड नहीं होता है। ठीक है स्टूडेंट। तो अब एक नई डेफिनेशन पढ़ते हैं स्टूडेंट हम, और वो डेफिनेशन है interior point of N. Interior point, interior point of a set, interior point of a set. और let it be the set का नाम हमने लिख दिया, मान लीजिए एक्स लिख दिया। तो a point P, a point P is called the, a point P is called the interior point of a set X. A point P is called the interior point of a set X if X is a neighborhood neighborhood of a point of that point P. ठीक है स्टूडेंट, सिंपल सी बात है स्टूडेंट, अगर सेट एक्स एक NEIGHBOURHOOD OF A POINT P का, तो हम पॉइंट पी को बोलेंगे interior of that set X. ठीक है स्टूडेंट, तो ये था इंटीरियर पॉइंट की डेफिनेशन। इसके साथ ही हम अगला डेफिनेशन पढ़ते हैं student, that is open set. Open set, open set student क्या होता है ओपन सेट? देखिए, a set X is called the open set if it is if it is a neighborhood of each of its points. ठीक है स्टूडेंट, एक सेट को ओपन सेट कर पाएँगे हम जब ये क्या होगा, नेबरहुड होगा हर अपने मेंबर का। ठीक है स्टूडेंट, जैसे हमने ऊपर पढ़ा था, अभी क्या पढ़ा था अपने, हमने ये पढ़ा था कि जो फाइनाइट सेट होता है it is not a neighbourhood each of its member. इसका मतलब है कि जो फाइनाइट सेट होता है ओपन सेट नहीं होता है कभी भी। Finite set is not the open set. अच्छा, इसको हम थोड़ा सा सुधार कर लेते हैं स्टूडेंट्स, इस डेफिनेशन को थोड़ा सुधार करना पड़ेगा। अगर ये हम इसे ऐसे कहें, a finite non empty set, a finite non empty set is not the neighbourhood of its points, of its, uh, you can say of its member. A finite non-empty set is not the neighborhood of each of its member.
Members और you can say points और members, both are same thing. तो इसका ही मतलब है कि कोई भी non empty finite set, this implies any non empty finite set, any non empty finite set is not the open set, is not the open set. ठीक है स्टूडेंट, कि जो भी नॉन एम्प्टी फाइनाइट सेट है वो ओपन सेट नहीं होगा। ठीक, उसके बाद दूसरा point, set of rational number is not an open set, जैसे कि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। The set of rational numbers is not the open set. ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद आ जाओ स्टूडेंट अगले एग्जांपल में, the set of real numbers, the set of real numbers is an open set. ये ओपन सेट क्यों है स्टूडेंट? क्योंकि जो सेट ऑफ रियल नंबर्स होता है it is the NEIGHBOURHOOD of each of its member. जो रियल नंबर का सेट होता है अपने हर मेंबर का नेबरहुड होता है। तो हम कह सकते हैं कि the set of real number is an open set. आगे हम पढ़ेंगे जो सेट ऑफ रियल नंबर्स होता है वो क्लोज भी होता है। ठीक है स्टूडेंट, इसी तरह जो एम्प्टी फाइनाइट सेट होता है, एम्प्टी फाइनाइट सेट होता है वो ओपन भी होता है और क्लोज भी होता है। ये हम थोड़ा सा आगे समझाएँगे इसको, इसी बात को। तो the set of real numbers is always an open set. ठीक है student, why? The reason is that it, it is the NEIGHBOURHOOD of each of its members. ठीक है, जैसे अगर मैंने एक रियल नंबर का एक नंबर लाइन बना दिया, मान लीजिए मैंने यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कोई भी मैं ये पॉइंट पी ले लूँ, ठीक है, तो ये पॉइंट पी अगर हमें, क्या हमें ऐसा ओपन इंटरवल मिलेगा जो इस पॉइंट पी को कंटेन करेगा? बिल्कुल मिलेगा, ये रहा। ठीक है, और अगर ये पॉइंट पी का ओपन इंटरवल मिल गया, you can check this open interval completely lies on this set of real numbers. That is why, that is why the set of real numbers is the NEIGHBOURHOOD of point P. तो इसी तरह जो सेट ऑफ रियल नंबर्स है ये अपने हर पॉइंट का, अपने हर पॉइंट का नेबरहुड होता है। That is why the set of real numbers is a, is an open set. ठीक है स्टूडेंट, कोई दिक्कत किसी को?
तो ये कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे ढंग से आनी चाहिए। बेसिक जो डेफिनेशन है, बेसिक कंसेप्ट है, ये बहुत अच्छे ढंग से आपको समझ आनी चाहिए स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पे मैं प्रूफ नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि आपके नेट के एग्जाम के लिए प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है, कंसेप्ट है। जहाँ पे ज़रूरत होगी वहाँ समझाई जाएगी चीज़ों को, तो मुझे नहीं लगता कि इनके प्रूफ करने की कोई ज़रूरत है, ठीक है। तो, तो आपको पता लगा कि ये ओपन सेट क्या होता है, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद, उसके बाद जो अगला कंसेप्ट है वो है limit point of a set का। तो limit point of a set, student again it is a very very important, it is a very very important, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके कंसेप्ट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपको इसके कंसेप्ट को नहीं, लिमिट पॉइंट ऑफ अ सेट का कंसेप्ट नहीं पता है तो आप पूरे एनालिसिस को नहीं पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे, ठीक है। तो देखिए क्या होता है limit point of a set, ठीक है, बहुत ध्यान सुनना है स्टूडेंट्स को। लिमिट पॉइंट को आप अक्यूमुलेशन पॉइंट भी कहते हैं student. The another name for limit point is accumulation point, और दूसरा इसका एक वर्ड और है, दैट इज क्लस्टर पॉइंट, ठीक है स्टूडेंट। तो a point P, a point P is said to be limit point of a set X if, if every neighborhood of every NEIGHBOURHOOD OF POINT P, if every NEIGHBOURHOOD OF POINT P contains contains a member of X, member of X other than P. You can say different from P. You can say also say different from P. इसका ये मतलब है, ये जो पॉइंट P है इसको हम इसको हम कहेंगे limit point of the set X। अगर पॉइंट का जो, जो पॉइंट P है उसका हर नेबरहुड, हर नेबरहुड, कोई भी ऐसा नेबरहुड नहीं होना चाहिए जो छूट जाए। पॉइंट P का हर नेबरहुड सेट X के किसी एक मेंबर को कंटेन करता हो। जैसे अगर मैं P का एक नेबरहुड बनाऊं तो अब आपको पता है कोई भी ओपन इंटरवल जो P को कंटेन करेगा वो that is the NEIGHBOURHOOD OF A POINT P। तो मैंने एक नेबरहुड बनाया, ठीक है। अगर मैं एक नेबरहुड बनाऊं जैसे ये this is the NEIGHBOURHOOD OF POINT P, ये क्या है, नेबरहुड पॉइंट P है, बिल्कुल है, ठीक है स्टूडेंट। अब, अब अगर ये नेबरहुड सेट X के किसी एक पॉइंट को कंटेन करता हो अदर देन P, P के अलावा, ठीक है ना। अगर मैं ये सेट X है, ठीक है, इस सेट X में बहुत सारे मेंबर्स होते हैं, ये इन बहुत सारे मेंबर्स में से किसी एक मेंबर को, कोई एक मेंबर इस ओपन इंटरवल से यानी नेबरहुड ऑफ पॉइंट P से बिलोंग करेगा, then we say that point P is a limit point of set X, otherwise not, otherwise not. ठीक है स्टूडेंट, अगर मैं इसको एग्जांपल के थ्रू आपको समझाना चाहूँ तो जैसे अगर मैंने सेट एक मैंने सेट ले लिया, let it be set A 1 2 2 ले लिया मैंने, और मैं पूछूं आपसे is 1 a limit point of A, क्या 1 ए का लिमिट पॉइंट है, तो आपका जवाब क्या होगा? Answer is yes. Why? देखिए इसको अगर ग्राफ से समझाऊं मैं, रियल नंबर, रियल नंबर से समझाऊँ, रियल, रियल नंबर लाइंस में समझाऊँ अगर मैं, तो let it be 0, let it be 1, let it be 2। तो स्टूडेंट्स ये क्या है आपका, this is your open interval, right. अच्छा, मुझे ये चेक करना है कि वन इसका, इस सेट ए का लिमिट पॉइंट है कि नहीं है। तो मुझे पहले क्रिएट करना होगा वन का नेबरहुड। तो दिस इज योर वन, ये क्या वन है। अगर मैं इस वन का नेबरहुड क्रिएट करूँ, जैसे ये क्रिएट कर दिया मैंने, ठीक है, ये क्या हो गया, वन का नेबरहुड, ये हो गया वन का नेबरहुड हो गया, और ये आपका सेट एक्स हो गया, राइट। तो आप देख सकते हो with the help of diagram that it at least contain a point X, ठीक है। इस, इसी को अगर मैं थोड़ा सा बड़ा, बड़ा बनाऊँ डायग्राम को, दोबारा देखिए स्टूडेंट आप, ये मैंने ज़ीरो बनाया, ये मैंने वन बनाया, ये मैंने टू बनाया, ठीक है। ये आपको एक आ, मैं चेक करना है कि ये आपको सेट दिया है one two, from one to two open interval इस फॉर्म में, ठीक है ना। मुझे चेक करना है कि वन इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है, तो मुझे एक पहले एक ओपन इंटरवल क्रिएट करना होगा जो इस वन को कंटेन करता हो। तो ये जो वन है मुझे चेक करना है ये वन इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है। तो मैंने क्या किया, एक ओपन इंटरवल क्रिएट किया, कर दिया। तो आप देख सकते हो कि इस ओपन इंटरवल में कम से कम एक मेंबर इस सेट का आएगा ही आएगा। सेट, सेट का नाम मैंने ए लिखा हुआ है, तो सेट ए था हमारे पास वन टू टू, राइट। तो इस ओपन इंटरवल में वन का जो नेबरहुड, ये this is NEIGHBOURHOOD OF one, तो कम से कम at least it contains a point of A, that is why one is the limit point of set A, right. इसी तरह क्या दो लिमिट पॉइंट है इसका? बिल्कुल yes, two is the limit point set A. अच्छा, अब मैं पूछूं क्या point nine is point nine a limit point of, of set one two? Answer is no. Why no? फिर से देखिए डायग्राम, ये नंबर लाइन ड्रॉ किया मैंने, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है। मुझे चेक करना है जीरो पॉइंट नाइन इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है, तो zero point nine something like that here. तो ये जो जीरो पॉइंट नाइन होगा यहाँ कहीं होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो अगर मुझे ये चेक करना है ये इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है, तो मुझे एक ओपन इंटरवल, मुझे इसका एक नेबरहुड ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। मुझे ऐसा नेबरहुड ढूंढना पड़ेगा, ये ढूंढ लिया मैंने। क्या ये नेबरहुड पॉइंट जीरो पॉइंट नाइन का, इस ईयर जीरो पॉइंट नाइन, क्या ये जीरो पॉइंट नाइन का नेबरहुड इस वन टू के पॉइंट को कंटेन करता है?
कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। अगर मैंने ओपन इंटरवल थोड़ा बड़ा ले लिया तो करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो जैसे कि डेफिनेशन में कहा गया है कि हर NEIGHBOURHOOD, every NEIGHBOURHOOD of that point 0.9 must contain a point of that set 1 2। तो कम से कम मुझे एक ऐसा ओपन इंटरवल या एक नेबरहुड ऐसा मिल जाएगा जो इस सेट 1 2 के ओपन इंटरवल 1 2 के मेंबर को कंटेन नहीं करेगा। That is why 0.9 is not the limit point of the set, of the given set. ठीक है स्टूडेंट, तो कह सकते हैं कि जो ये सेट ए है, अगर मैं ओपन इंटरवल की फॉर्म में कोई सेट दे दूं दिस, तो one is the, that means each and every member of its, each of each, each and every member of the set A is the limit point of set A, right? And, uh, जो इसका एंड पॉइंट है 1 एंड 2, ये भी इसके लिमिट पॉइंट होंगे। But the in the case of if I take the set B, closed interval लूँ मैं अगर, देन तो आप, आपने देखा कि जो ओपन इंटरवल है 1 does not belong to set A, 1 does not belong to set A in this case, right? इसको थोड़ा सा तो स्टूडेंट आपने देखा कि जब मैंने सेट ए एक ओपन इंटरवल लिया था तो आप देख रहे हो कि जो 1 है, 1 doesn't belong to A, but still, but still 1 is the limit point of set A. ठीक है स्टूडेंट, इसी तरह जो 2 है, 2 भी बिलोंग नहीं करता है, 2 does not belong to set A, तो, तो भी जो 2 है, 2 is the limit of set A. ठीक है स्टूडेंट, तो इसका मतलब ये है कि ऐसे सेट भी हो सकते हैं जिनके लिमिट पॉइंट उनके सेट से बिलोंग ना करते हों, जिनके लिमिट पॉइंट सेट, सेट से बिलोंग ना करते हों, राइट। तो लेकिन अगर मैं एक क्लोज इंटरवल लेता हूँ, if I take a close interval 1 to 2, then each and each and every member is a limit point, is a limit point of set B. Second point, no point outside the closed interval, no point outside the closed interval 1 2 is a limit point of set B. ठीक है स्टूडेंट, तो इसका मतलब समझ गए होंगे दोनों एग्जांपल्स देखिए आपको मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ठीक है, तो इसका ये मतलब है स्टूडेंट कि कुछ ऐसे सेट भी हो सकते हैं कि लिमिट पॉइंट उस सेट से बाहर हो। That means the limit point, in some cases we get as we get a limit point which belongs to the set, and in some cases we get a limit point that, uh, belongs to the set only, right student? तो इस बात को आपको ध्यान देना होगा। तो ये एक बेसिक कंसेप्ट था लिमिट पॉइंट का। इसके बाद एक डेफिनेशन है स्टूडेंट, ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, that is derived set. Derived set, what is derived set? What is derived set? ठीक है स्टूडेंट, तो इसको इरेज करके दोबारा बना लेते हैं student. That is your definition of derived set. ठीक है स्टूडेंट, क्या डेफिनेशन है स्टूडेंट इसकी? It is the set of, of all limit points, of a given set, of a given set. तो इसका ये मतलब है जो भी आपको सेट गिवन होगा उसका अगर उसका हमें अगर ड्राइव सेट निकालना है तो उस ड्राइव सेट में वही मेंबर होंगे जो सेट के, जो गिवन सेट के लिमिट पॉइंट्स होंगे। ठीक है स्टूडेंट। फॉर एग्जांपल अगर मैं एक सेट ए दे दूँ सेवन टू एट, तो इसका जो ड्राइव सेट होगा, ड्राइव सेट ऑफ ए को हम डिनोट करते हैं स्टूडेंट ए डैश से, और इसमें सब आ जाएगा सेवन टू एट, यानी ये ओपन इंटरवल आपके पास गिवन है। और इसका जो ड्राइव सेट बनाया क्या बन गया स्टूडेंट, एक क्लोज्ड इंटरवल बन गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो ओपन इंटरवल होता है या जो ओपन इंटरवल होता है उसका हर मेंबर, हर मेंबर लिमिट पॉइंट होता है, और साथ में जो सेवन और एट जो एंड पॉइंट्स होते हैं ओपन इंटरवल के वो भी लिमिट पॉइंट होते हैं। That is why seven and eight also included. ठीक है स्टूडेंट। इस तरह अगर मैं एक सेट बी दे दूं और यहाँ लिख दूँ क्लोज इंटरवल टू थ्री, तो, तो derived set of B, derived set of B is written as B dash and is equal to 2 3, क्योंकि अब ये भी क्लोज, क्लोज इंटरवल है और ये भी क्लोज इंटरवल है, यानी जो, जो क्लोज इंटरवल होता है उसका हर मेंबर लिमिट पॉइंट होता है, और कोई भी, कोई भी जो, जो कोई भी इन ओप-, जो क्लोज इंटरवल होता है उसका कोई भी मेंबर, अ, कोई भी मेंबर जो उस, उस सेट से बिलोंग ना करे वो उसका लिमिट पॉइंट नहीं होता है। Is that clear? तो आपने देखा कि जो ड्राइव सेट है खुद, अ, खुद वो क्लोज इंटरवल आ गया है। Is that clear student? So this is the definition of derived set. अच्छा, अगर मैं बात करूं कि अच्छा स्टूडेंट एक मैं एग्जांपल देता हूँ बढ़िया सा, देखिए इसको। अगर मैं सेट ए दे दूँ और सेट ए को लिखूँ मैं, अ, equal to one by n such that n belongs to natural number, तो ए डैश क्या बनेगा? तो इस स्टूडेंट इस, इस केस में जो ए डैश बनेगा जीरो भी इसका लिमिट पॉइंट होगा, zero is also the limit point of this. Is that clear? क्योंकि हमें क्या चेक करना है? हमें चेक करना है जीरो सेट ए का लिमिट पॉइंट है कि नहीं है, तो देखना पड़ेगा दिस इज जीरो, तो zero limit point set A का है कि नहीं हमें देखना पड़ेगा। क्या हम ऐसा एक ओपन इंटरवल ढूंढ पाते हैं जो जीरो को कंटेन करे और वो ओपन इंटरवल या नेबरहुड, वो नेबरहुड कम से कम सेट ए के एक मेंबर को कंटेन करता हो, यानी इस नेबरहुड का कम से कम एक मेंबर सेट ए से बिलोंग करता हो, राइट। तो आप देख सकते हैं कि we can find, we can find at least one member, one member of NEIGHBOURHOOD O that contains of set, that contains, uh, that contain the, that belongs to the set A. Exactly student. जैसे ये, ये इसकी बात करें अगर हम, ये क्या है, इस जीरो के नंबर में बिलोंग करता है और ये पॉइंट इससे भी बिलोंग करेगा। एग्जैक्टली स्टूडेंट, क्योंकि जो सेट ए है, अगर मैं सेट के ए के मेंबर की बात करूं, सेट के ए के मेंबर की अगर बात करूं स्टूडेंट, तो जो सेट ए के मेंबर बनेंगे स्टूडेंट, तो अगर मैं एन की जगह वन रखूँ तो एक मेंबर वन बनेगा, और टू रखूँ तो वन बाई टू बनेगा, वन बाई थ्री बनेगा, one by four, one by five, one by six and so on. ठीक है, तो इस तरह से सारे, मतलब ज़ीरो से लेकर वन तक सारे नंबर्स में लगभग मिल जाएंगे, सारे रैशनल नंबर में मिल जाएंगे। Is that clear student? कोई दिक्कत किसी को? किसी भी स्टूडेंट कोई दिक्कत? तो कहीं ना कहीं हमें ये मेंबर इसमें मिल जाएगा। आ, ठीक है स्टूडेंट, तो zero is also the limit point of that set. ठीक है, अच्छा दूसरी बात ये स्टूडेंट, इसमें जो लिमिट पॉइंट है सेट ए का, इसको हम ये भी प्रूव कर सकते हैं zero is the, zero is the only limit point of set A. केवल जीरो ही इसका एक लिमिट पॉइंट होता है और इसके अलावा कोई नंबर इसका लिमिट पॉइंट नहीं होता है। इसका ये मतलब है अगर मैं derived set of A लिखूं तो केवल ज़ीरो हमारे पास आएगा, that is equal to A dash, and that is, uh, that is your singleton set. ठीक है स्टूडेंट, तो स्टूडेंट्स आज के मैं ये जो लेक्चर है, जो मैंने बेसिक कंसेप्ट बताए हैं कुछ टर्म्स के बारे में, रियल एनालिसिस में जो टर्म्स यूज़ होती हैं उसके बेसिक कंसेप्ट बताए हैं, तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। ठीक है स्टूडेंट, और टाइम की कमी की वजह से मैं इस लेक्चर को आगे कंटिन्यू नहीं कर पा रहा हूँ, तो अगले क्लास में इसी से आगे हम कुछ टर्म्स और पढ़ेंगे। तब तक के लिए rajender singh को आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।